दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको जिन्दगी बदल देने वाला क्वोट्स बताऊंगा जो आपके जिन्दगी को बदल सकता है उससे पहले आपसे अनुरोध है कि आप हमारे चैनल स्प्रिचुल वास को सब्सक्राइब जरूर करे मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में तू जरा हिम्मत तो कर ख्वाब बदलेंगे हकीकत में तू जरा कोशिश तो कर खामोशी किसी इनसान की कमजोरी नहीं उसका बड़पन होता है वरना जिसको सहना आता है उसको कहना भी आता है आख में पानी रखो होठोन पे चिंदारी रखो जिन्दा रहना है तो तरकीबे बहुत सारी रखो राह के पत्थर से बढ़ कर कुछ नहीं है मन्जिले रास्ते आवास देते हैं सफर जारी रखो कौन कहता है कि नेचर और सिगनेचर कभी बदलता नहीं बस एक चोट की जरूरत है अगर उंगली पे लगी तो सिगनेचर बदल जाता है और दिल पर लगी तो नेचर बदल जाता है समझदार इंसान वो नहीं होता जो इंट का जवाब पत्थर से देता है समझदार इंसान वो होता है जो फेंकी हुई रेंट से आशियों बना लेता है मांगो तो अपने रब से मांगो जो दे तो रहमत और न दे तो किस्मत लेकिन दुनिया से हर गिज मत मांगना क्योंकि दे तो एहसान और न दे तो शर्मिंदगी नकारात्मत लोगों से हमेशा दूर रहना चाहिए क्योंकि उनके पास हर समाधान के लिए एक नया परिशानी रहता है दोस्तों आप हमारे चैनल स्प्रिचूल बॉस को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आप उस इनसान की तलाश कर रहे हैं जो आपकी जिंदगी बदलेगा तो आइने में देख लें बीते हुए कल के बारे में सोच कर हमेशा दूहक ही मिलेगा अगर अपने भविश्य के बारे में सोचोगे वो आने वाले समय में जरूर सुख मिलेगा भाग्यशाली वे नहीं होते जिन्हें सब कुछ अच्छा मिलता है बलकि वे होते हैं जिन्हें जो मिलता है उसे वो अच्छा बना लेते हैं मुझे शत्रंच पसंद है क्योंकि इसका एक नियम बहुत ही अच्छा है चाल कोई भी चले पर अपने अपनों को नहीं मारते हिम्मत मत खोना अभी बहुत आगे जाना है जिन्होंने कहा था तेरे बसका नहीं उनको भी करके दिखाना है जीवन में जब कुछ बड़ा मिल जाए तो छोटे को कभी मत भूलना क्योंकि जहां सुरी का काम हो वहां तलवार काम नहीं करती है इनसान को केवल दो चीजे काम्याब बनाती है एक अच्छी किस्मत और दूसरी कड़ी मेहंत अच्छी किस्मत सबकी नहीं होती और कड़ी मेहंत सबसे नहीं होती दोस्तों आप हमारे चैनल स्प्रिचूल बॉस को सब्सक्राइब जरूर करें लोग जब आपको पूछते हैं कि आप क्या काम करते हैं तब असल में वो हिसाब लगाते हैं कि आपको कितनी इजिस्त देनी है नियत साफ हो और इरादा मजबूत हो तो मनजिल को ढूंडना नहीं पड़ता फिर इनसान उसी तरफ जाता है जहां उसे मनजिल मिलनी होती है इनसान की आर्थिक स्थिती कितनी भी अच्छी हो लेकिन जीवन का सही आनंद लेने के लिए उसकी मानसिक स्थिती अच्छी होनी चाहिए जब तूटने लगे होसला तो बस ये याद रखना बिना मेहंत के हासिल तक तो ताज नहीं होते ढूड लेना अंधेरे में ही मनजिल अपनी दोस्तों क्योंकि जुगनु कभी रोशनी के मुहतास नहीं होते जब हम बड़े हो जाते हैं तो हमें पिंसिल के बदले पेन दे दिया जाता है क्योंकि हम समझ जाएकी अब हमारी गलतियों को मिटाना अब आसान नहीं है कुछ बनाना है तो पानी जैसा बनो जो अपना रास्ता खुद बनाता है पत्थर जैसे मत बनो जो दूसरों का भी रास्ता रोक लेता है किसी अच्छे इंसान के साथ हद से ज्यादा बुरा सलूक ना करें क्योंकि सुन्दर कांच जब तूटता है तो धारदार हतियार बन जाता है दोस्तों आप हमारे चैनल स्प्रिचुल बॉस को सब्सक्राइब जरूर करे सोचो अगर किस्मत पहले ही लिखी जा चुकी है तो कोशिश करने से क्या फाइदा लेकिन यह भी तो हो सकता है कि कोशिश करने से ही मिलेगा जुनून जैसी कोई आग नहीं है नफरत जैसा कोई दरिंदा नहीं है मूर्खता जैसी कोई जाल नहीं है लालच जैसी कोई धार नहीं है उम्र ठका नहीं सकती ठोकरें गिरा नहीं सकती अगर जिद हो जीतने की तो हार हरा नहीं सकती दोस्तों आप हमारे चैनल स्प्रिचुल बॉस को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद